Sach Kahoon रोजाना बेअदबी मामले में डेरा प्रेमियों पर हो रही धक्केशाही के खुलासे कर रहा है। इस कड़ी में वीरवार को Sach kahoon के मुख्य पृष्ठ पर विशेष संपादकीय लिखा गया है, जिसमें राजनीतिक लाभ लेने के लिए डेरा प्रेमियों को फंसाए जाने की साजिश का पर्दाफाश किया गया है। संपादकीय के अनुसार dera sacha sauda एवं इसके अनुयायियों ने हमेशा ही सभी धर्मों का सम्मान करते हुए समाज में आपसी प्रेम व भाईचारे की भावना पर बल दिया है। पूज्य गुरु संत डॉक्टर गुरमीत ram rahim सिंह जी इंसा ने हमेशा पवित्र गुरबाणी, पूजनीय गुरु साहिबानों, सभी धर्मों की शिक्षाओं में पूर्ण आस्था व्यक्त की है। वह सभी अनुयायियों को ऐसा अनुसरण करने की शिक्षा भी दी है। लेकिन पिछले कुछ समय से नेतागण व अपने राजनीतिक स्वार्थ की सिद्धि के लिए तथा कुछ मतदाताओं को रिझाने के लिए पुलिस तंत्र का सहारा ले रहे हैं तथा कुछ पुलिस अधिकारी अपने राजनीतिक आकाओं को खुश करने के लिए इंसाफ करने के बजाय गवाहों को डरा धमकाकर लालच देकर झूठी गवाही के आधार पर पाँच छः साल के लंबे अरसे के बाद बेअदबी मामलों में पूज्य गुरु संत डॉक्टर गुरमीत ram rahim सिंह जी इंसा को नामजद कर रहे हैं। इससे पहले कुछ डेरा अनुयायियों को पुलिस द्वारा टॉर्चर करके नामजद कर अभियुक्त बनाया गया था और यह सब पुलिस द्वारा राजनीतिक दबाव के कारण किया जा रहा है। सिख धर्म से जुड़े डेरा प्रेमियों व अन्य धर्मों से जुड़े डेरा प्रेमियों का सिख धर्म के प्रति, सभी गुरु साहिबानों के प्रति, पवित्र श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के प्रति व पवित्र धार्मिक स्थानों के प्रति पूरा सम्मान, आदर, आस्था एवं विश्वास था। वर्तमान में भी है, वह हमेशा रहेगा। इसके बारे में पंजाब के गांव-गांव, शहर-शहर व कस्बे-कस्बे में सबको भली भांति मालूम है। लेकिन राजनीतिक लाभ के लिए नेताओं ने पुलिस तंत्र का सहारा लेते हुए एक पूरे सामाजिक समूह को, जिसकी आस्था एवं विश्वास संत मत में भी है, को दोयम दर्जे का नागरिक करार दिया और इस नफरत को राजनीतिक लोगों द्वारा तथा कट्टरपंथी धार्मिक नेताओं द्वारा आगामी विधानसभा चुनाव तक प्रचार प्रसार, सोशल मीडिया व रैलियों द्वारा बहुत ज़्यादा हवा दी जा रही है और इस खाई को और गहरा करने की कोशिशें हो रही हैं। वोट बैंक की राजनीति के चलते संत मत से जुड़े डेरा अनुयायियों को बहुत ज़्यादा सामाजिक भेदभाव का सामना करना पड़ रहा है, जिसके चलते आर्थिक, सामाजिक व धार्मिक तौर पर बिल्कुल अलग थलग करने की कोशिशें हो रही हैं। जबकि बेअदबी मामलों में dera sacha sauda, पूज्य गुरु संत डॉक्टर गुरमीत ram rahim सिंह जी इंसा व डेरा से जुड़े लोगों का लेश मात्र भी हाथ नहीं है। पूज्य गुरु संत डॉक्टर गुरमीत ram rahim सिंह जी इंसा सौ फीसदी निर्दोष हैं। इस बात की पुष्टि पहले की एसआईटी द्वारा, जस्टिस जोरा सिंह कमीशन द्वारा, सीबीआई द्वारा की जा चुकी है। dera sacha sauda की तरफ से यह पुरजोर अपील की जाती है कि समाज के अंदर सभी को सम्मान व सामाजिक सुरक्षा से रहने का हक है। आमजन से अपील की जाती है कि वे राजनीतिक षड्यंत्र को समझने की कोशिश करें तथा साथ ही सरकार से अपील की जाती है कि पंजाब सरकार dera sacha sauda के प्रेमियों की सरकार भी है, क्योंकि डेरा प्रेमी समाज से बाहर नहीं हैं। सरकार का दायित्व उनकी सुरक्षा, उनको इंसाफ देना तथा एक तरफा कार्रवाई से बचाना भी है। अतः सरकार से गुजारिश की जाती है कि वह dera sacha sauda, पूज्य गुरु संत डॉक्टर गुरमीत ram rahim सिंह जी इंसा तथा डेरा अनुयायियों को झूठे तौर पर कानून का गलत प्रयोग करते हुए पुलिस द्वारा मुकदमे में फंसाना बंद करे तथा पुलिस को भी ऐसा नहीं करने का आदेश दें। नमस्कार।